असलाम अलेक्म नाजरीन आप हैं हमारी चैनल स्टोरियो आफ ओलिया अल्ला पर तो नाजरीन इस वक्त मैं उतर परदेश के अंबेटकर नगर की छोचा शरीब में आया हूँ और यहीं पर हजरते मक्दुम अश्ब जहागिर सिम्नानी रह्मतुल्लाही ताला अले की एक बिल अल्लाई बीबी का आस्ताना हजरते मक्दुम अश्ब जहागिर सिम्नानी रह्मतुल्लाही ताला अले के आस्ताने से कुछी दूरी पर वाके हैं आप दस रुपए दे के इस आस्ताने तका सकते हैं अल्ला ने अपने वलीयों को वह इख्तियार दिया है कि उनके जेरे सरपरस्ति में इंसान तो क्या जानवर भी जेरे करामात हो जाते हैं और इस बिल्ली की सबसे बड़ी करामात यही थी कि हज़त Мיक्धोंसर श्मिनानी रहमत आला आलई कि हा में जब लंगर बनता। तो ये बिल्ली जितने बार आवाज लगाती। उतने लोगों का खाना बनाया जाता। अप्पार का वाक्या है कि हज़त मक्धुनसर श्मिनानी रहमत आला आला। कि लंगर खाने में एक कड़ाई में दूद गर्म किया जा रहा था जो कि लंगर खाने के लिए था वो वहाँ आए तमाम लोगों में तक्सीम किया जाता उस लंगर खाने के दूद में एक साब गिर गया उस साप को गिरते हुए उस बिली ने देख लिया वो बिली दूद के उस कड़ाई के पास आई और जो बावर्ची उस दूद को गर्म कर रहा था उसे बताने के कोशिश करी उसे बार बार खीशती तो उसे लगा कि ये बिली दूद पीना चाहती है उसने दूद निकाल कर एक प्याले में बिली को दे दिया और दूर रख दिया लेकिन वो बिली बार बार उस दूद को अपने पैरों से गिरा देती और फिर उस कड़ाई के पास आती उसे कुछ बताने के कोशिश करती लेकिन उसे यही लगता कि यह बिली दूद पीने के लिए मांग रही है लेकिन बिली ऐसा नहीं चाहती थी बलके वो कड़ाई में गिरे हुए साप को बताना चाहती थी लेकिन वो शक्त जब इस बात को नहीं जान सका वो बिली उस कड़ाई में कोद गई और कोद करके अपनी जान दे दी गई जब दूद को फिका गया तो उसमें क्या देखा जाता है कि उस कड़ाई में एक साप मरा हुआ है उसके बाद आपके बिली की एकरामाद जाहिर हो गई आज भी बिलाई बीबी के आस्ताने पर और सेफ जदा लोगों को बिली पंजे मारती है जिससे बहुत से लोगों को शिफा हसिल होती है हजते मक्दूम अश्रप सिमनानी रह्मत उल्लाहित आलाई के आस्ताने से बिलाई बीबी का आस्ताना थोड़ी दूर पर वाके है कि अजे जिससे को भीन अबड़की में बीया है अजेमी ड़ी झाल अड़़ जिससे लोगों से उल्डवश baccame कि अजे